नमस्कार, सबसे बड़ा सवाल में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ वक्ता। सीबीआई ईडी ने बंगाल को फिलहाल अपना गढ़ बना रखा है और छापे पर छापे मारे जा रहे हैं, जिससे mamata banerjee की नींदें उड़ चुकी हैं, क्योंकि जितने भी घोटाले सामने आ रहे हैं सारे ममता की सरकार में हुए और उन्हीं के नेताओं ने किए हैं। पार्थ चटर्जी और अनुब्रत मंडल तो जेल में हैं ही, राजू साहनी के बाद अब नंबर Subodh Adhikari का आया है। सीबीआई ने घर के साथ साथ छह ठिकानों पर रेड मारी और ये रेड चिट फंड घोटाले में हुई है। बड़ा सवाल, mamata banerjee किस चक्रव्यूह में फंसती जा रही हैं? इतना पैसा बरामद होने के बाद mamata banerjee का अगला एक्शन क्या होगा? इसी पर चर्चा के लिए हमारे साथ मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar ji. Doctor साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
डॉक्टर साहब, आजकल जो इतने बड़े बड़े घोटाले सामने आ रहे हैं वो सारे पश्चिम बंगाल से आ रहे हैं, यानी कि ममता सरकार में हुए हैं। चिटफंड घोटाला सामने आया है, जो उसमें इतना पैसा मिला है वो किसका है और कहां से आया?
देखिए, ये एक पुराना मसला है, ये ये बहुत पुराना मसला है। और कुछ दिन पहले खबर आई थी कि तेजस्वी यादव, नीतीश कुमार बिहार के अंदर सीबीआई को बैन करने वाले हैं। छह राज्य पहले ही बैन कर चुके हैं एंट्री पे।
जी,
इस तरह की खबर आपने सुनी होगी ना। उस वक्त भी हमने यही कहा था कि दिमाग इन लोगों का गलत रास्ते पे जा रहा है। कुछ ही केस ऐसे होते हैं जो सीबीआई राज्य सरकारों के द्वारा या किसी और चीज के द्वारा वो टेकअप करती है।
हम्म।
ये केजरीवाल वाला सिस्टम नहीं है कि दो अपने नेताओं को भेज दिया कि भाई सीबीआई जांच करो, सीबीआई दफ्तर के बाहर खड़े हो गए और जांच की मांग करना शुरू कर दिए। और ये कोई थाना है। ज्यादातर केसेस जो सीबीआई अपने पास लेती है वो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के आदेश पे होती है। और जब हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के आदेश पे किसी केस को सीबीआई हैंडल करती है, उसमें जांच करती है, तो राज्य सरकार की परमिशन की जरूरत नहीं पड़ती।
जी।
और इसीलिए घर में घुस के TMC के गढ़ में सीबीआई ताबड़तोड़ छापा मार रही है और mamata banerjee को समझ में नहीं आ रहा है कि क्या किया जाए।
जी।
बड़ी बड़ी मछलियों के साथ साथ अब छोटे छोटे फतिंगे भी पकड़े जा रहे हैं जाल में।
जी।
क्यों?
बंगाल के अंदर यत्र तत्र सर्वत्र भ्रष्टाचार जड़ जड़ में फैला हुआ है। वहां के कण कण में भ्रष्टाचार है और यह भ्रष्टाचार स्टेट स्पॉन्सर्ड, यह भ्रष्टाचार एक पैरेलल सिस्टम है। यह भ्रष्टाचार वहां की रूलिंग पार्टी पहले कम्युनिस्टों ने किया, अब उससे कहीं ज्यादा सोफिस्टिकेटेड तरीके से mamata banerjee कर रही है। आपने पूछा ये क्या है घोटाला, कहां कहां छापेमारी हो रही है? सब TMC के लीडर के घर।
जी।
कोई म्युनिसिपल चेयरमैन है म्युनिसिपैलिटी का, तो कोई ऑफिस बेरर है, तो कोई कुछ है, और सबके घर में कैश मिल रहे हैं।
चेयरमैन। हम्म।
तस्वीरें हमने देखी, 500 की गड्डियां, पहाड़ फिर निकल रहा है।
जी।
किसी घर में 80 लाख तो किसी घर में कुछ, किसी में करोड़, कुछ कुछ निकल रहा है। और सिर्फ इतना ही नहीं निकल रहा, ये बंगाल की गरीब जनता को लूट के ये लोग विदेश में भी पैसे भेज रहे हैं। अभी देखिए, कोयला घोटाला हुआ, अभिषेक बनर्जी की पत्नी साली के अकाउंट्स लंदन और मलेशिया में मिल रहे हैं,
जी।
सिंगापुर में मिल रहा है। अर्पिता मुखर्जी, पार्थो चटर्जी, इन लोगों के कहां मिल रहे हैं? बांग्लादेश में, तो थाईलैंड में, तो मलेशिया में, हर जगह। केस्टो का वही विदेश। तो बड़े बड़े लीडर्स कर रहे हैं तो छोटे वाले भी तो कुछ करेंगे। जैसा गुरु करेगा वैसे ही तो चेला सब भी करेंगे।
जी।
तो एक छोटे से म्युनिसिपैलिटी का चेयरमैन मालूम चल रहा है कि विदेश में अकाउंट खुला हुआ है, थाईलैंड में दस्तावेज मिले।
जी।
ये घोटाला किसका है? वो तो स्मगलिंग हो रहा है, काउ स्लॉटर के लिए भेजा जा रहा है बांग्लादेश, तो काउ स्मगलिंग का अलग कहानी। दूसरा कोयला का स्मगलिंग हो रहा है, बांग्लादेश भेजा जा रहा है, उसकी अलग कहानी। टीचर बना रहे हैं पैसे खा के, ऐसे ही हो रहा है। इसमें सारा सिस्टम इन्वॉल्व है, आईएएस हो, आईपीएस हो, बॉर्डर पे लोग हो, हर जगह पूरा का पूरा सिस्टम को ही mamata banerjee की सरकार ने करप्ट कर दिया। और चिटफंड ये इन सब घोटालों से कहीं ज्यादा उसको कहते हैं लेवल में बड़ा पाप है, क्योंकि ये चिटफंड है क्या?
बड़ा है। जी।
ये छोटे-छोटे लोग, कोई रिक्शा वाला, खोमचे वाला, कोई छोटा मोटा बिजनेस चलाने वाला, ये डेली कुछ बचाते हैं, कुछ देते हैं।
अगर आप मिडिल क्लास टाउन में अगर आप रहे होंगे तो सहारा के समय जो सहारा है वो जेल में गए हुए, यही चिटफंड, यही सिस्टम।
जी।
तो कभी-कभी आप जरूर देखे होंगे कि कोई डायरी लेकर के आ रहा है, दुकान वाले से दस रुपए लेके जा रहा है, कोई बीस रुपए लेके जा रहा है, कोई चालीस रुपए ले, वो छोटे-छोटी बचत पर डे के हिसाब से।
हम्म।
और वो पैसा इसलिए दिया जाता है कि भाई आपको कहा जाता है कि आप पैसे से करोगे बहुत हाई रिटर्न आपको देंगे।
जी।
तो लोगों को लगता है कि भाई चलो भाई दस रुपये पर डे दे देने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एक साल में दो साल में हमारे पास बहुत बढ़िया रिटर्न आएगा।
हम्म।
रिटर्न आएगा खाक। ये चांडाल लोग पैसा लेके भाग जाते हैं।
जी।
यही चिटफंड घोटाला है, गरीबों को लूटने का काम। इन लोगों को तो जहन्नुम में भी जगह नहीं मिलनी चाहिए। ये इस तरह का काम करते हैं, गरीबों को इस तरह से लूटते हैं। कोई बड़े लोगों को लूट करके घोटाला कर रहे हैं, बात समझ में आता है, हालांकि वो भी पाप है, लेकिन ये महापाप है। और इसलिए सीबीआई घुस रही है और एक एक को पकड़ रही है। वैसे मैं आपको बता दूं, बंगाल से एक दो दिन के अंदर बड़ी खबर आएगी। ईडी की दस टीमें जो बंगाल के अलग-अलग जगहों पे इन्वेस्टिगेशन कर रही है, बहुत बड़ा भंडाफोड़ होने वाला है। क्योंकि बंगाल में रहने वाले लोग जानते हैं हर चीज में, आप जिसको कहते हैं ना भाई कि जिस कोने में आप जाएंगे, जिस डिपार्टमेंट में आप जाएंगे, आपको मालूम चलेगा कि यहां जो है गलत काम हो रहा है।
जी डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब mamata banerjee का मोदी के साथ हमेशा से 36 का आंकड़ा रहा है, लेकिन अचानक से खबर आती है आज कि वो बीजेपी की और आरएसएस की तारीफ करने लग गई हैं। इसके पीछे कारण क्या सीबीआई या ईडी का है?
देखिए, जब डर लगता है तो आदमी हनुमान चालीसा गाना शुरू कर देता है। अंधेरे में जब आप रहते हैं तो गाना गाना चालू लग-, करने लगते हैं, बजरंग बली याद आने लगते हैं। mamata banerjee को आरएसएस अब याद आ रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी की तारीफ उन्होंने नहीं की, लेकिन आरएसएस के बारे में उन्होंने कह दिया कि भाई अच्छे लोग होते हैं और उसमें सब लोग बीजेपी का समर्थक नहीं होते। क्यों कह रही है इस बात, यह समझना जरूरी है।
जी।
चूंकि इतना ज्यादा ये मीडिया ने जब से उस सेकुलरिज्म के गुलामी मानसिकता के सैकल्स को, उसके जंजीरों को तोड़ा है, जब दूध का दूध पानी का पानी, when media started calling spade a spade, भाई दुमका की घटना घटती है, कहा जाता है भाई एक मुस्लिम लड़का ने एक हिंदू लड़की को,
जी।
दुमका की दूसरी घटना आती है, वहां अरमान मिलता है, पहले कोई अंसारी मिलता है, हर जगह से। तो हिंदू समाज के अंदर बंगाल में एक खौफ पैदा हो गया है। बंगाल के लोग फोन कर करके बताते हैं कि 10 साल के बाद बंगाल में हिंदुओं का जीना मुश्किल हो जाएगा। mamata banerjee तो सब कुछ वोट बैंक की राजनीति के कारण हिंदुओं को कटवा डालेगी।
जी।
This is the normal natural बातचीत है वहां पे। खौफ से, डर से, TMC की गुंडागर्दी की वजह से कोई कोई मुंह खोलेगा नहीं, लेकिन यह हकीकत है।
जी।
और इसका फायदा इस तरह की चीजों से लोगों को अब ये लगने लग गया है कि आरएसएस का होना जरूरी है। वही एक ऐसा संगठन है जो हिंदुओं को बचा सकता है, ये जन भावना है।
जी।
Mamata Banerjee is a smart leader. मैं एक चीज हमेशा कहता हूं कि mamata banerjee राहुल गांधी नहीं है, mamata banerjee उद्धव ठाकरे नहीं है, वो जमीन की लीडर है।
जी।
जमीन में क्या हो रहा है उसकी पकड़ उनको बहुत अच्छी तरीके से मालूम है।
जी।
अदरवाइज इस तरह के सिचुएशन को जिस तरह से उन्होंने बदला पिछले चुनाव में, ये किसी दूसरे लीडर की कैपेसिटी के है ही नहीं।
जी। जी।
तो उनको ये फीडबैक मिलता है तो वो कहती है कि आपने राजनीतिक तौर पे आपको बीजेपी से लड़ना है तो बीजेपी की बुराई करो और आरएसएस की तारीफ करो।
हम्म।
अब ये राजनीतिक खेल mamata banerjee कर रही है कि आरएसएस वाले तो अच्छे हैं। वैसे मैं आपको बता दूं, mamata banerjee पहले भी आरएसएस की तारीफ कर चुकी है।
जी।
जब अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार में थी, रेल मंत्री हुआ करती थी, उस वक्त गुजरात दंगा भी हुआ था। उस समय आरएसएस को कहती थी कि भाई राष्ट्रवादी पैट्रियट ऑर्गेनाइजेशन है, और गुजरात दंगे पे भारतीय जनता पार्टी को डिफेंड करती थी।
जी।
mamata banerjee का वो चेहरा, मैं शी इज अ लीडर, वो उनका काम है कि सत्ता में वो कैसे बने रहे, वो काम उस पर करें।
आज मुस्लिम वोट बैंक के लिए वो लक्ष्मण रेखा क्रॉस करने को तैयार है, हिंदुओं की पूजा पाठ को रोकने को तैयार है। वो विसर्जन में वो प्रायोरिटी जो है मुसलमानों को दे देती है। दुर्गा पूजा में साफ साफ लिखा हुआ होता है कि अजान के समय दुर्गा पूजा के पंडालों में लाउड स्पीकर नहीं बजेगा। ये तमाम चीजें वोट बैंक के लिए। यही mamata banerjee वो mamata banerjee है जो बांग्लादेशी मुसलमानों के लिए जो घुसपैठिया, खास करके बांग्लादेश, बांग्लादेश से आए बहुत बहुत बड़ा वोट बैंक है, उसको बांग्लादेश भेजा जाए।
जी।
सी एनआरसी तो अभी आया है। mamata banerjee इस तरह के सी और एनआरसी की मांग पार्लियामेंट में करती थी और कैमरा के सामने रोती थी, आंसू निकलते थे mamata banerjee के कि बांग्लादेशियों को भगाओ। और जब पार्लियामेंट में उनको बोलने नहीं दिया जाता था तो सबसे पहली बार किसी स्पीकर के शरीर के ऊपर पूरी की पूरी फाइल फेंकने का काम इस mamata banerjee ने किया। किस चीज के लिए? कि बांग्लादेशी मुसलमानों को बांग्लादेश से पश्चिम बंगाल से बाहर करो। तो ये भी उनकी ही राजनीति थी। और समाजवादी पार्टी वाले जब उसका विरोध कर रहे थे तो समाजवादी पार्टी के पहलवान जैसे लीडर हुआ करते थे, उनको mamata banerjee दो तीन बॉक्सिंग भी मार दी थी।
जी।
तो ये mamata banerjee थी। अब mamata banerjee को मुस्लिमों का वोट मिल रहा है। उस वक्त मुसलमानों का वोट कम्युनिस्ट पार्टी को जाया करता था तो वो उसके खिलाफ लड़ती थी, आरएसएस के साथ लड़ती थी। अब मुस्लिम वोट्स आ रहे हैं तो वो मुसलमानों के लिए she can walk extra miles. लेकिन अब ग्राउंड की स्थिति बदल रही है, बंगाल के हिंदुओं को डर लग रहा है।
जी।
और यह हकीकत है। आप बंगाल जाएंगे, कलकत्ता जाएंगे, कहीं भी जाएंगे, मंदिरों से ज्यादा मस्जिद नजर आते हैं वहां। सड़कों पे ऐसा लगता है कि आप किसी पाकिस्तान में पहुंच गए हैं, ये नजारा है। और वहां का हिंदू समाज भयभीत है। mamata banerjee को यह समझ में आ गया है कि 30% के चक्कर में कहीं 70% नाराज ना हो जाए, कहीं ये इस तरह का पोलराइजेशन हो गया। पिछली बार तो ये जो बीफ ईटिंग बंगला, बंगालीज हैं उन्होंने तो वोट कर दिया, लेकिन जब जान पे बनाएगी, जब ये लगेगा कि भाई खतरा आ गया, तो कहीं ये पूरी की पूरी भारतीय जनता पार्टी के गोद में ना बैठ जाए, इसलिए ये तारीफ और ये बदला हुआ पैतरा नजर आ रहा है।
जी डॉक्टर साहब, बहुत बहुत धन्यवाद इतनी जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
mamata banerjee फिलहाल बैकफुट पर नजर आ रही हैं क्योंकि अभी उनके सामने बहुत सारी चुनौतियां खड़ी हैं जिनका सामना करने के लिए mamata banerjee चुप्पी साधे हुए हैं। उनके भतीजे को ईडी ने अपनी गिरफ्त में ले रखा है, तो वहीं mamata banerjee को 2014 की भी चिंता सता रही है। घोटाले पर घोटाला सामने आने की वजह से ममता बनर्जी पीएम पद की दावेदारी से दूर होती दिख रही हैं, इसीलिए आरएसएस की तारीफ भी कर रही हैं। लेकिन ईडी सीबीआई ममता बनर्जी की मुसीबतें रोज बढ़ा रही है, जिसका हल ममता बनर्जी के पास भी शायद फिलहाल नहीं है। फिर किसी और मुद्दे के साथ हाजिर होंगे, बने रहिए Capital TV के साथ। नमस्कार।